तो सामने आया है एक पेपर जिसने pakistan के प्रधानमंत्री imrankhan को इंडिया की और ईस्ट इंडिया कंपनी की याद दिला दी है। वो पेपर जिसमें बहुत सारे इंडियंस की रातों की नींद उड़ा दी है और वो पेपर्स जिसे दुनिया की सबसे बड़ी लीक बताया जा रहा है। आज बात करते हैं पैंडोरा पेपर्स के बारे में। मैं हूं Animesh और ये पैंडोरा पेपर्स दुनिया की सबसे बड़ी लीक बताया जा रहा है क्योंकि इसमें एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल डेटा सामने आया है कि किस तरह से अपने देश में टैक्स बचाने के लिए लोग हमारे Taxhavens होते हैं वहाँ पर पैसा जमा करते जा रहे हैं। अब उनका जमा खाता जो है वो बाहर आ गया है। तो सबसे बड़ा कैसे है? पनामा पेपर्स 2016 का आपको याद होगा जिसमें 2.6 टेराबाइट्स का डेटा रिलीज हुआ था या लीक हुआ था। उसके बाद आया पैराडाइज पेपर्स जिसकी लोकेशन बताई गई थी बरमुडा, जहां पर 1.4 टेराबाइट का डेटा लीक हुआ था। और अब आया है पैंडोरा पेपर्स जिसमें 2.96 टेराबाइट्स यानी कि कुल मिलाकर 12 मिलियन डॉक्यूमेंट्स रिलीज हुए हैं, यानी कि 1 करोड़ 20 लाख के करीब डॉक्यूमेंट्स बाहर आए हैं जिसमें बहुत सारे नाम बाहर आए हैं। 91 कंट्रीज़ के 330 पर्सन्स के नाम जिन्होंने पैसों की टैक्स बचाने के लिए हेराफेरी की और जिन जगहों पे Taxhavens जिनको कहा जाता है वहाँ पर वो पैसे जमा किए, जिनमें बहुत सारी लोकेशन है। सेशल्स है, बहामाज है, स्विट्ज़रलैंड है, ऐसी दुनिया की 14 लोकेशंस हैं और शायद ये लोकेशंस पूरी दुनिया में फैली हुई हैं। और जब सारे कॉन्टिनेंट एक थे उन्हें पेंडोरा कहा जाता था, इसीलिए इनका पैंडोरा पेपर्स नाम भी पड़ा है। कुछ इंडियंस के भी नाम हैं जिसमें जैकी श्रॉफ हैं, नीरा राडिया हैं, अनिल अंबानी हैं, सचिन तेंदुलकर हैं और इंटरनेशनली भी बहुत सारे नाम हैं, टोनी ब्लेयर हैं, शकीरा हैं। लेकिन दो नाम का पैंडोरा पेपर्स बहुत ही ज़्यादा डिटेल में चर्चा करता हुआ दिखता है। एक है व्लादिमीर पुतिन, रशिया के डायनामिक लीडर, लेकिन साथ ही साथ जिन पे ये आरोप होता है कि बहुत करप्ट लीडर हैं। कहा जाता है कि 24 टू 25 बिलियन डॉलर्स उनकी खुद की प्राइवेट प्रॉपर्टी हो सकती है, बाकी इन्वेस्टमेंट जहाँ जहाँ है वो तो है ही। तो व्लादिमीर पुतिन का नाम है, अलावा उसके imrankhan के जो नियर बाइज हैं उनका नाम है। बहुत सफाई से imrankhan ने ये कहा है कि देखिए हम स्वागत करते हैं पैंडोरा पेपर्स का और ये तो अच्छी बात है कि जिन्होंने टैक्स बचाने के लिए पैसों की हेराफेरी की है, देश के बाहर पैसे ले गए हैं, उन्हें हम पनिश करेंगे ढूंढ के। और ऐसा ही ईस्ट इंडिया कंपनी भी इंडिया को लूटने के लिए किया करती थी। अपने ट्वीट्स में ये imrankhan ने कहा है। तो पैंडोरा पेपर्स सामने आने के बाद imrankhan जो है विपक्ष के सवालों के घेरे में है और वो ईस्ट इंडिया कंपनी और इंडिया को याद कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिरकार ये कोई अपना देश में कमाया हुआ पैसा किसी और देश में जाकर लगाएगा क्यों? रीज़न है टैक्स बचाने के लिए। मोटा-मोटी मान लीजिए कि अगर कोई यहाँ पर 100 करोड़ रुपए कमाता है तो 40 से 45 करोड़ रुपए उसे टैक्स देना होता है। इसे बचाने के चक्कर में वो दूसरे देशों में, बहुत छोटे-छोटे देशों में जिन्हें Taxhavens कहा जाता है, जहाँ पर कोई टैक्स नहीं होता, वो देश कहते हैं कि आइए हमारे यहाँ पैसे लगाइए और लोग वहाँ पे पैसे लगाते हैं।
तो वहाँ पर पैसे लगा दिए जाते हैं, टैक्स को बचा लिया जाता है। एक company, shell company, bogus company बना दी जाती है जिसका एक ऑफिस होता है, जिसके नाम पे बिजनेस दिखाया जाता है, लेकिन बिजनेस विजनेस कुछ होता नहीं है। एक कंप्यूटर होता है जिसमें वहाँ जो एम्प्लॉय बैठा है शायद गेम्स खेलता है और इधर टैक्स बचाने का गेम हो जाता है। एक और चीज़, पैंडोरा पेपर्स जो सामने आए हैं उसमें एक देश का नाम है स्विट्ज़रलैंड। ईमानदार देशों की लिस्ट आती है, नॉन करप्ट कंट्रीज़ की लिस्ट आती है, स्विट्ज़रलैंड उसमें ऊपर होता है। अब सोचने वाली बात यह है कि दुनिया का काला धन कहाँ है। अगर आप किसी से भी पूछें वो कहेगा स्विस बैंक में। पेंडोरा पेपर्स में जिस देश का नाम आया वो है स्विट्ज़रलैंड। तो जो देश अपने यहाँ दूसरे देश से बेईमानी का पैसा जमा करवाता है वो खुद ईमानदार कैसे हो सकता है? इसे कहते हैं इकोनॉमिक हिपोक्रेसी, जो यूरोपियन एंड अमेरिकन कंट्रीज़ में आपको खूब देखने को मिलेगी। फिलहाल देखना यह है कि पेंडोरा पेपर्स में जिनका नाम निकल के बाहर आया है वो अब इन सवालों के घेरे से कैसे निकल के अपने आप को सही साबित कर पाएंगे। वैसे अगर किसी ने ये हेराफेरी की है, टैक्स बचाने की कोशिश की है, तो उसे सज़ा तक पहुंचना चाहिए। लेकिन पेपर्स हैं, आते जाते रहते हैं, सज़ा होते अभी तक किसी को दिखाई दी नहीं है। क्या इस बार दिखाई देगी? उम्मीद बांधे रखिए। फिर मिलते हैं। नमस्कार।